Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope सब लोग सेफ होंगे और प्रिकोशन्स ले रहे होंगे देखो जैसे कि आप लोगों को पता है, सिचुएशन क्रिक्टिकल हो गई है काफी और ना आपने कभी सोचा था, ना मैंने कभी सोचा था, किसी ने भी कभी ने सोचा था कि दुनिया में ऐसा कुछ हो जाएगा, इतना क्रिक्टिकल सिचुएशन पर हम लोग आ जाएंगे लेकिन अब क्या कर सकते हैं, बस प्रिकोशन्स लेते रहे हैं, सेफ रहे हैं, घर पर रहे हैं और देखें तक गेम मस कोन, तो क्योंकि 12th क्लास है, बहुत important क्लास है भगवान करें, जल्दी से सारी सिचुएशन नॉर्मल हो, और सब कुछ नॉर्मल होने के बाद आप लोग सब लोग बैक टू स्टेडी होंगे, तो जब आप बैक टू स्टेडी होंगे वेटा, तब तक लेकिन अभी सिचुएशन नहीं पता, हमें कब तक lockdown हमारा खुलेगा, और कब तक आप लोगों की पढ़ाई वापस हो पाएगी, इसलिए आप लोगों को online के माध्यम से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग थोड़ा सा अपनी स्टेडी continue रखें और study के link से हटे ना आप लोग, देखो, पहली बात तो एक ये समझ लो आप लोग, कि अब भी तक, आज तक, आप लोगोंने जो भी study करी है, वो face to face classes में ही करी है, school में, tuition में, सब जगा, अपने teacher के सामने face to face classes में study करी है, तो बेटा, वहाँ पर एक अलग महोल होता है, एक अलग environment होता है, और अगर आप online class की बात करें, तो यहाँ पर एक थोड़ा सा अलग environment होता है, फिर भी मैं पूरी कोशिश करूँगा, कि आप लोगों से वैसा ही touch रखें, अब क्योंकि आप लोग भी first time online classes ले रहे हैं, तो इतने जल्दी शायद आप लोग इतने अच्छे से online classes के environment में continue ना कर पाएं, तो अपने इस चीज को time दो, कोशिश करो धीरे धीरे, ऐसा नहीं है कि आप लोग नहीं कर सकते, 12th के student है, तो environment में अपने आपको जिस तरीके से आप ढ़लोगे, वैसा हो सकता ह तो online class मैं ले रहा हूँ आपकी, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि वैसा ही सारा setup मैंने रखा है, मैंने कोई visualizer वगएरा का use नहीं किया है, जिससे कि आपको notes दिखते रहे हैं और मेरे जरिफ आवाज नजर आए, मैं आपको face live दिख रहा हूँ यहाँ पर, और ये board मैंन करा से वो वापस लाने की, अभी मेरे पास एक पुराना board मेरे घर पर रखा हुआ था, मैं उसे को use कर रहा हूँ, और अभी मेरे पास एक यह marker है, उसको use करने के लिए, तो अभी तो देखो, जैसे भी है, game must go on, तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, आप लोगों से connect रहने की, class को आप लोगों तक पहुचाने की, study आप लोगों तक पहुचाने की, ताकि आप लोगों का नुकसान नहों, इस critical situation में, ठीक है, तो देखो, start करते हैं अब अपनी 12th year accountancy class, तो बेटा, इन class को आप लोग seriously ले, मैं हर third day class upload करने की कोशिश करूँगा, जैसे की, आज Friday है आज ये class upload होगी, उसके बाद next class Monday को upload होगी, Friday के बाद, Saturday, Sunday और third day, Monday, आपको next class upload होगी, ऐसे ही, हर every third day, मैं कोशिश करूँगा, कि आप लोगों की class एक upload हो जाए, ठीक है, तो थोड़ा सा start करते हैं, 12th class की accountancy को लेकर, तो आप लोग class देखने से पहले, एक copy और pen, एक notebook थियान से सुने, ठीक है, बोड़ पर जो मैंने लिखा हुआ है, अब उस पर ध्यान ना दे, मेरे सिर्फ बातों पर ध्यान दे, पहले सिर्फ बातों पर ध्यान दे न, फिर मैं आपको समझाओंगा ये बोड़ पर क्या लिखा होगा, ठीक है, तो copy pen अपने पास रखिएग अपके 12th में continue होते हैं, तो मैं आपको starting से बताता हूँ, बिल्कुल basic से लेकर चलता हूँ, देखो accountancy का मतलब 11th class start होते ही, आपको समझ में आ जाता है, क्या accountancy क्या होती है, accounting is an art of recording, classifying and summarization of monetary transactions, ये सारी बाते हैं आपने 11th class में पढ़ी थी, accounts start करते ही, सबसे पहली definition accounting की आत तो आपको पता है कि हम क्या करते है accounting में, कोई भी हमने normal business अगर अपना start किया है, तो हमें उस business के results देखने के लिए accounting करने पड़ती है, accounting करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें जितने भी monetary transaction होते हैं अपने business में, जयाने की जो भी पैसो से related transaction है, जिसमें पैसो का कु and then उसको summary करते हैं, ठीक है, 11th class में ये चीज़े पड़ी है, तो आपको ये linked भी होगी, कि हम record करते हैं, तो किस concept के थूँ करते हैं, अपने general entry पड़ी होगी, जो भी हमारे business में, जितने भी monetary transaction होती है, उसको हम record करते हैं, general entry के थूँ, उसके बाद उस general entry में से हम ledgers में उनक करने के बाद, हमें उन ledgers के बाद, हमें financial statement तयार करनी होती है, उन सब ही को summarize करना होता है, और financial statement में हम लोग क्या बनाते हैं, आप लोगोंने पड़ाता, financial statement of sole proprietorship, उसमें हम लोग क्या बनाते हैं, profit and loss account, trading account, balance sheet, ठीक है, हाँ मैंने उल्टा बोल दिया, trading account पहले आता है, profit and loss बाद में आता है, कोई बाद दिये, ठीक है, तो trading account हम लोग बनाते है, profit and loss account बनाते हैं, उसके बाद, balance sheet हम लोग उसकी prepare करते हैं, ठीक है, तो अब 12th class में क्या करना है, 12th class में हमें accountancy में क्या करना है, ध्यान से समझना, देखो बेटा, जब भी इंडिया में कोई भी person business करन चाहता है, तो वो तीन तरह से entity अपनी बना सकता है, और business start कर सकता है, ये बात मैं आपको पहले भी जमझा चुका हूँ, जो लोग पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, वोने भी ये basic बाते पता होंगी, क्या, सबसे पहली बात, कि आप या तो अकेले person business कर रहे हैं, आप आपको बहुत जादा बड़े level पर अभी business नहीं करना है, अभी आपने नया business start किया है, जो मैं हमेशे example लेता हूँ, for example, मैंने कुछ भी manufacture करने के लिए, जैसा कि मैं class में भी example लेता हूँ, marker manufacturer अगर हम लोग कर रहे हैं, तो मैंने एक machine लगा कर मैं markers बहुत सारी manufacture उसमें कर र sole proprietor अपना business continue कर सकते हैं, okay, दूसरा, अगर आप अपने business को बढ़ाना चाह रहे हैं, for example, आपने एक machine से जितना भी आपको profit earn हो रहा है, आप अब वो profit को increase करना चाह रहे हैं, अब आपको business में, for example, आप every year business में invest करते हैं, पैसा, invest करते हैं मतलब जो भी आपका खर्च होता ह है, लगबग लगबग 10 lakh रुपीज आप लोग invest करते हैं business में every year, जो भी आपकी cost होती है, वो होती है every year 10 lakh रुपीज, और उसके बाद इतना cost आपका लगाने के बाद हर साल 15 lakh रुपे, यानि कि 15 lakh रुपीज का आपको एक तरीके से revenue generate होता है, तो अब 15 में से अगर आप 10 क cost हटा देंगे, तो आपका जो basically profit आएगा, net profit अगर मैं इसको बोलू तो ये आएगा आपका 5 lakh रुपीज, अब मेरको every year 5 lakh रुपीज का profit हो रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं अपने इस profit को increase करूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि मेरको 1-2 machine और increase करनी है, म every year 10 lakh रुपीज बिजनस में invest करता हूँ और मेरको 15 का return आता है, तो मेरको 5 lakh रुपे का basically earn हो रहा है, तो अब अगर मैं और भी किसी person को अपने business के साथ जोड़ लूँ और वो भी 10 lakh रुपे लगाए, तो शायब profit increase होता है और increase होगा, for example, अगर मैं एक machine और खरीद लूँ, एक और person मैंने अपने साथ जोड़ लिया, वो भी हर साल 10 lakh रुपे लगाएगा, मैं भी 10 lakh रुपे लगाऊँगा, business में 20 lakh रुपे हर साल invest करेंगे, तो हो सकता है business अब 15 into 2, 30 lakh revenue generate करने की जगा, अब वो 40 lakh revenue generate करने लगे, क्योंकि बहुत सारी business में ऐसी cost होती है, जो एक machine भी हो, तब भी उतनी लगेगी, दो machine भी हो, तब भी उतनी लगेगी, इसको fixed cost करते है, for example, machine जो मैंने पहले अपनी लगाई हुई थी, उसके लिए जो मैं factory का rent दे रहा था, या premises का rent दे रहा था, वो जितना भी मैं rent दे रहा था, वो एक machine का दे रहा था, अब मैं वहाँ दो machine लगाँ, तीन मशीन लगाँ, वो रेंट दो उतना ही जाएगा, तो मेरी जो cost है, वो हर machine पर divide हो जाती है, चीक है, और कुछ cost जो है, वो fixed रहती है ऐसा भी machine के लिए, तो ऐसा हो सकता है, बहुत सारे business में ऐसा हो जाता है, कि हम invest पहले कुछ पैसा कर रहे थे, कम पढ़ती है, ठीक है, तो अब हो सकता है, मेरे को जाधा पैसा मैं कमा पा रहा हूँ, तो जरूर नहीं है, 40 ही कम हो, हो सकता है, 35 ही कम हो, तो अब 20 लाख रुपे हम लोग business में लगा रहे हैं, और अगर मैं 35 लाख रुपे भी उससे कमा रहा हूँ, तो अब हम दोनों को 7.5 लाख रुपे पढ़ रहे हैं business के, एक concept मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ, समझ में आया, तो क्या होता है, अकेले person अगर business कर रहा है, तो उसको इतना जादा earn होने के chances कम होते हैं, business grow होने के chances थोड़ा सा कम होते हैं, लेकिन अगर आप किसी partner को साथ में ले लेते हैं, तो उस partner की goodwill, उसके भी बहुत सारी जान पहचान होती है, और उसका जो investment हैं, दोनों मिलाकर आप जादा profit earn कर सकते हैं, तो आप अपना business sole proprietorship के through भी start कर सकते हैं, या फिर उसके बाद अगर आपको business को increase करना है, या starting में increase, बड़े level पर start करना है, तो आप कुछ एक या दो partner अपने साथ रख सकते हैं, और भी जादा partner रख सकते हैं, maximum कितने partner है, full detail क्या है, इसकी वो आपको धीरी-धीर आगे समझ में आईजी, तो आप partnership firm फिर अपनी बना कर अपना business start कर सकते हैं, ठीक है, दो point यह हो गए, third point होता है, फिर अगर आपको बहुत जादा बड़े level पर अपना business करना है, या आपका जो भी business है, उसके लिए आपको market से, या financial institution से, bank से loan लेना है, तो आप अपने business को as a company registered करा सकते हैं, company 11th class में पढ़ा हुआ है, ठीक है, कि maximum company में 200 member हो सकते हैं, private company में ठीक है, और public company में maximum unlimited हो सकते हैं, यह सारे concept आपने पढ़े हुए 11th class में, ठीक है, अब धियान जाज़े, तो अगर आपने company registered करा ही है अपनी, तो अब आप member अपने 200 के limit तक increase कर सकते हैं, और दूसरी चीच, आप financial institution या banks के पास, अगर loan लेने के लिए जाते हैं, credit लेने के लिए जाते हैं, creditors भी, आपको अब loan और credit देने के लिए थोड़ा राजी हो जाते हैं, थोड़ा सा agree हो जाते हैं, क्योंकि थोड़ा साही रहता है कि company है, थोड़ा strict है, इसलिए banking वगेरा को, banks वगेरा जितने भी हैं, इनको लगता है कि हाँ कर कोई company है, तो इसके ओपर company of 2013 apply हो रहा है, और ये लोग उसके पूरे rules and regulation follow कर रहे होंगे, अब अगर आपको और बड़े level पर business करना है, तो फिर आप public company register करते हैं, market में share issue करके, बहुत सारे लोगों से shares का पैसा लेते हैं, और अपने business को और बड़े level पर grow करते हैं, अब ये public company के example, जैसे reliance industry हो गया, data industry हो गया, और भी इंडिया में बहुत सारी ऐसी company है, जो public company है, और private company बहुत सारे आपको जगा जगा देखने को मिल जाती हैं, ये सारे concept आपने 11 में पढ़े थे, अब सार 12 में क्या करना है, अभी तो आप 11 के concept revise कर रहा है, मैं revise नहीं करा रहा है, ये सारे के सारे concept 12 में भी use होईंगे, अब ध्यान चे समझेगा आपको 12 में क्या करना है, तो जैसे कि मैंने बताया, आप तीन तरह से entity अपनी registered करा कर, अपना business start कर सकते हैं, आप soul proprietorship के थूँ अपना business कर सकते हैं, अकेले person, आप 2-3 partner मिलकर अपनी partnership firm बना ले और उसके थूँ अपना business कर ले, या फिर आप अपने आपको as a company register करा ले और company act के अदर आप business अपना कर सकते हैं, अब accountancy से कैसे link करें, बेटा soul proprietorship, कुछ याद आ रहा है 11 class से, की accountancy आप 11 class में पढ़ चुके हैं, इसका financial statement बनाना अपने 11 class में सीखा था, इसका, ठीक है, profit and loss account, balance sheet, जो आप इसका बनाते थे, trading account, profit and loss account, balance sheet, वो chapter याद करो, chapter का नाम था, soul proprietorship, financial statement of soul proprietorship, ठीक है, और adjustment का भी जो chapter था, ठीक है, तो ये chapter आपने 11 class में पढ़ा हुआ है, इसकी पूरी accounting, ठीक है, अब इस entity की accounting तो हमने 11 class में पढ़ ली, लेकिन, अब partnership firm की accounting हमें 12 class में पढ़नी है, और company की accounting हमें 12 class में पढ़नी है, तो यहां से सारे concept लिंक होते हैं आपके, समझ में आया, तो 12 class की accountancy में हमें actually पढ़ना क्या है, हमारा syllabus क्या है सर, इस पूरे accountancy में हमें क्या क्या चीज़े पढ़ने को मिलेंगी, वो सारी बाते आपको बोर्ड प कर रहा हूं, not 80 marks, 100 marks का जो सलेबस है, वो 3 part में divide करा गया है, part A, part B, part C, यह जो divide किया है, CBSC ने divide किया है, तो part A में जो आपका units divided है, वो सबसे पहला unit, unit बनाता है, financial statements of not for profit organization, पहले तो मैं आपको financial statements की पूरी detail समझाऊँगा, अभी basic जानकारी के लिए आप लोग यह समझ ल proprietorship हो, partnership हो, company हो, basically financial statement में जो cover होता है, वो होता है हमारा, क्या, trading account, profit and loss account और balance sheet, अभी तक 11th के concept के हिसाब से, आपके लिए इतना काफी है, ठीक है, 11th में आपने पढ़ा है, financial statement of sole proprietorship, तो वहाँ आपने पढ़ा है, trading account, profit and loss account and balance sheet, अब जब आप 12th में पढ़ेंगे के partnership firm के financial statement में क्या आएगा, company के financial statement में क्या आएगा, और एक और entity होती है, not for profit organization, sir आपने इस entity का नाम इन तीनों के साथ क्यों नहीं लिए है, क्योंकि ये तीनों entity अगर आप बना रहे हैं, तो ज़्यादा तर ये entity होती है, profit making ही होती है, कि आप profit generate आपको करना है, इसलिए आप ये entities बना कुछ entity ऐसी होती है, not for profit organization, जो profit कमाने के लिए काम नहीं करती है, वो लोगों की भलाई के लिए काम करती है, mutual understanding के लिए काम करती है, जैसे कि बहुत सारे charitable trust, charitable hospital, charitable institution, तो बहुत सारी entity होती है, जो profit कमाने के लिए काम नहीं करती है, वो सिर्फ लोगों की भलाई के लिए, और बहुत सारे reason होते हैं, क्यों वो काम करती है, तो इसकी detail में मैं आपको तब ही लेके जाओंगा, तो फिलहाल आप इतना ही समझे, financial statement या नहीं कि हमें final account बनाना है इनका, जैसे 11 पे मनाया था, balance sheet, profit and loss account, वो not for profit organization का बनाना है, अब इनके financial statement में क्या-क्या चीजे आती है, जैसे sole proprietorship के financial statement में, trading, profit and loss account, balance sheet आया था, तो इनमें क्या-क्या चीजे आती है, यह जब यह chapter स्टार्ट होगा, यह unit स्टार्ट होगा, तब आपको detail में समझा जाएगा, तो और getting my point, चलगे, next point पे आते है, unit 2 हमारा आता है, ठीक है, unit 2 क्या है, accounting for partnership firm, अभी मैंने आपको बताया था sole proprietorship के बारे में, आप 11th class में पढ़ चुके है, अब जो आप पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे partnership firm की accountancy के बारे में, तो unit 2 आप क्या आती है, accounting for partnership firm, sirs, यह first unit कितने marks है, first unit हमारी आती है, 10 marks है, बेटाए, एक ही chapter है, पूरा financial statement of not for profit organization, पूरा एक ही chapter है, और इस पूरे एक chapter के ज जाएं, तो पूरा 10 marks हमारे हम expect कर सकते हैं, कि इसमें आएंगे, ठीक है, दूसरा unit 2, sir, यह 30 marks, एक unit 30 marks, हाँ बेटा, इस unit के अंदर आपके अलग-अलग chapters divide होते हैं, ठीक है, जब आप accounting for partnership firm के बारे में बात करते हैं, तो basically हम accounting कैसे करते हैं, बहुत ही छोटा सा basic आपको बत यह normal हमारी partnership firm चल रही है, तो क्या basic उसमें accounting होगी, उसके financial statement में हमें क्या-क्या बनाना पड़ेगा, ठीक है, अब आगे, अगर हमने अपनी partnership firm में कोई new partner को admission किया, उसको कोई admission लिया हमने new partner को, मतला हम 3 partner पहले थे और एक नया partner हो रहा गया, तो हम total हो गए 4 partner, तो अब हमार currency में, हमारी partnership firm में क्या changes आएंगे monetary term से related, मतला पैसे से related, क्या-क्या हमारे बीच में dealing होईगी, क्या-क्या changes आएंगे, तो उसके बारे में हमें पड़ना है, उसके बाद अगर कोई partner हमारे हैं से retire हुआ, retire हुआ मतलब वो चला गया, पहले 4 partner थे, अब 3 ही रहे गया, कोई ए last में आता है कि अगर partner अगर हमारे किसी की death हो जाती है, मालनो हमारे 4 partner है, 4 में से 1 की death होगी, 3 रहे गए, तो अब इसकी accountancy हम कैसे करेंगे, अब एक इसमें last point और आ जाता है, क्या, कि अगर हमारी पूरी की पूरी firm dissolve हो रही है, बहुत पैसा कमा लिए, अब partners के बीच में हिसाब कर दो हमारा, तो ठीक है, हिसाब करेंगे किसको कितना पैसा मिलेगा, कैसे मिलेगा, बहुत सारी बाते हम करेंगे इसमें, तो इसलिए इसमें बहुत सारे chapters रिवाइड हो जाते हैं, लगबग 6 chapters में होते है, unit के अंदर, तो ये 30 marks का पूरा होता है, और ये काफी broad है ये सलिबास हमारा, unit 2 के अंदर, तो इसके accounting पे 30 marks हमारा weightage होता है, फिर आता है unit 3, unit 3 पे, इसका weightage है 20 marks, 20 marks के weightage में क्या आता है, accounting for companies, अब देखिए, sole proprietorship के accounting के बारे में बात हो गई, 11 class में, partnership firm के हम 12 class में पढ़ेंगे इसके बारे में, और companies के बारे में भी हम 12 class में बात क करेंगे, company के पूरी accounting piece number के हमारी आती है, लेकिन company के accounting यहीं पर ही नहीं रुख जाती है, company के accounting आगे भी continue होती है, part B में, unit 4 में, हमारा analysis of financial statement, ये एक chapter है, ठीक है, analysis of financial statement, और इसका पूरा weightage होता है 12 marks, इसमें हम क्या करते हैं, तो हम जब company के accounting करते हैं, तो company के अंदर आपको पता है कि shares होते हैं, equity shares होते हैं, preference shares होते हैं, equity share holder होते हैं, preference share holder होते हैं, debenture holders होते हैं, 11th class में इसके बारे में आपने पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, detail में बात में पढ़ाएंगे, चिंता ना करें, तो सारी चीज़े revise कराएंगे बात में, तो company में ये shares कैस कैसे इशू होते हैं, कैसे प्रेफरेंशियर इशू होते हैं, कैसे डिवेंशियर इशू होते हैं, कैसे इनको रिडीम किया जाता है, वापस पैसा लिया जाता है, वो सारी पूरी की पूरी अकाउंटिंग हमारी इधार आएगी, और फिर जब हम कंपनी बना रहे हैं, और क्या include होता है financial statement में क्योंकि company की financial statement जो है वो company act के according लगी क्योंकि company के उपर एक particular law applicable हो रहा है और अगर हमारी कुछ entity है कोई भी entity है हमारी उसके उपर particular law applicable हो रहा है तो हमें वो law follow करना होता है और उसके according अपनी accounting हमें करनी होती है तो company act के उपर company act 2013 2013 applicable होता है और हमें उसके according अपनी accounting करनी होती है अब उसके according जो हमें accounting करनी होती है तो वो हमें बताएगा company act जिसके बारे में मैं अभी बात करने वाला हूँ थोड़ी देर में कि financial statement companies का कैसे बनता है और उसमें क्या-क्या include होता है और उसका हम करेंगे पूरा full detail analysis financial statement का full detail analysis तो financial statement बनाना भी सीखेंगे और उसकी detail में analysis करना भी सीखेंगे उसके बाद हमारा एक chapter आता है cash flow statement जो कि part B में ही है और ये 8 नमबर का हमारा आता है cash flow statement एक बहुत भड़ी आ chapter है लेकिन ये दोनों ही chapter मैंने कहा था ना company accounting ही खदम नहीं होती है यहाँ पर 20 marks में company के बारे में आएगा full detail उसके बाद financial statement को companies की ही financial statement को analysis हम कैसे करेंगे वो यहाँ पर आएगा और फिर companies के अंदर एक financial statement में एक part और बनता है cash flow statement company के अंदर पूरे year में कितना cash आया और कितना cash गया मतलब cash कहां कहां से आया और कहां कहां हमने उसको utilize किया यह पूरी cash से related हमारा एक statement बनता है जिसका नाम बनता है cash flow statement इसके बारे में भी हम पूरी detail में चर्चा करेंगे आपसे तो 8 marks का यह हमारा chapter आता है तो मेरी बात समझ में आई तो अब मेरे ख्याल से syllabus का एक overview आपको मिल गए अब ध्यानते समझेए आगे बढ़ते हैं इसमें तो cash flow statement आपको समझ में आया यह सारी बात है आपको समझ में analysis of analysis statement तो हमारा यह 5 units में हमारा पूरा syllabus divide है अब part A हो गया, part B हो गया part C में आता है हमारा project work जो आता है हमारा 20 marks का तो यह जो marks है हमारे 80 marks का बढ़ते है project work आता है हमारा 20 marks का ठीक है? आती है मेरे बात समझ में? अब total 100 marks हो गए अब सारी 20 marks के अंदर हमें क्या करना है? यह आपको पता चल जाएगा धीरे-धीरे अब स्कूल खुलेंगे आभी और चीज़े आपको समझ में आएंगी एक दिन में सारी चीज़े मत समझो ठीक है? तो अब भी तो बस basic understanding है syllabus की कि हमने क्या-क्या पढ़ना है 12th के accountancy में अब यह syllabus के understanding के साथ paper के pattern के understanding भी ले लो पहले से ही आपको पता होना चाहिए किस तरीके का pattern आपका आता है कुछ स्कूल में pattern बताएगे 11th class में भी इसी तरीके का pattern follow होना चाहिए CVSC ने बोला है कुछ स्कूल ने follow किया है पता नहीं कुछ स्कूल ने शायद follow नहीं किया है तो ध्यान से समझेगा questions कितने और कितने marks के तो ध्यान से समझेगा 20 questions आएंगे 1 marks के 11 marks के 20 questions आएंगे total weightage होगी 20 20 number यहाँ होगे 2 questions हमारे आएंगे 3 marks के total weightage बैटेगी 6 5 questions आएंगे 4 marks के total weightage बैटेगी 20 marks 3 questions आएंगे 6 marks के total weightage बैटेगी 18 marks and 2 questions आएंगे 8 marks के टोटल विटेज में ठीगी, 16 marks टोटल हमारा फिर 80 marks का आता है और 20 marks का, आपको मैंने अभी बता है प्रोजेक्ट वर्क आपका आता है ठीक है, अब सर ये जो slabers है, part A, part B क्या books में भी ऐसी हमारा divide होगा? नहीं, त्यान से समझेगा market में बहुत सारी books है वले बले, लेकिन जो books ज़्यादा, सबसे ज़्यादा popular है, उसका नाम में और लेड़ी आपको पहले बता चुका हूँ वीडियो में नाम में नहीं लोग है क्योंकि copyright issue आता है ठीक है, नाम में आपको यह हमारा होता है volume 1 के अंदर, अगला हमारा आती है volume 2, volume 2 के अंदर आता है हमारा accounting for companies, पूरा volume 2 सिरिफ accounting of companies के अपर होता है, 20 marks की जो हमारी वो अलग book हो जाती है, ठीक है? अब volume 3 में आता है हमारा analysis of financial statements and cash flow statement, तो यह नहीं कि तीन volume में बुक मिलेगे, तीन book हमें एक तरीके से मिलेगे, अब सर आप सबसे पहले कौन सी book स्टार्ट कराएंगे? सबसे पहले हम, जो book स्टार्ट करेंगे, वो 3 स्टार्ट कराएंगे reason being, reason being, इसका reason यह है कि इस book में जो basic concept है company के financial statement वगरा, वो आपको पहले समझ में आ जाने चाहिए, तभी आगे की company के आप detail में अच्छे से और समझ पाएंगे, और दूसरा reason यह है इस company के chapters में, जो जितने भी chapters हैं, वो एक दूसरे से पूरी तरह connected नहीं है, थोड़ा सा अलग है बाकी कि अगर मैं chapter की बात करूँ partnership firm में या company में अगर एक chapter आपका मिस हुआ तो आगे के दो chapter फिर आपको समझ में नहीं आएंगे तो इस book को start करने का पहला मकसद यह होता है, basic यह concept होता है, कि student अगर बात में बीच में भी classes join करें, तो उसको यह सारी चीजे बीच में भी समझ में आ जाएं, ठीक है लेकिन अगर हमने partnership firm पहले start करें, तो अगर किसी बच्चे का पहला chapter निकला तो वो basic concept उसको समझ में नहीं आएगा आगे तक पूरा partnership की book उसकी गाया ठीक है, और फिर इतना heavy आपके लिए हो जाता है, यहाँ पर अलाग अलाग थोड़ा सा comparatively हलका सा easy concept है यहाँ पर, तो इसलिए पहले अपने mind को 12th के syllabus में ढालो इन चीजों को समझो, इनको दिमाग में डालो, ठीक है, और यह सारी चीजे आपको धीरे-धीरे समझ में आएंगी चलिए, आगे बढ़ते हैं, next concept पर आगे बढ़ने से पहले, एक चीज मैं आपको बताना चाहूँगा एक app होती है, Google Classroom के नाम से लिखा हुए, Google Classroom आप लोग वो app डाउनलोड करें और वहाँ right-hand side corner पर एक option होता है Join Classroom, आप उस option पर क्लिक करेंगे तो वो code आप से पूछेगा और ये code आप डालिएगा CA24PI4 All alphabets are in small letters यह आप code डालेंगे तो मैंने वहाँ पर एक classroom बनाई हुई है यह क्या है, कुछ नहीं है, इसमें कोई payment या कुछ भी नहीं है सिर्फ आपको एक app डाउनलोड करनी है और अगर यह आप classroom join करते हैं मैंने यह classroom बनाई हुए तो उस पर मैं आपके लिए notes अपलोड कर सकता हूँ आपके online test अपलोड कर सकता हूँ तो यह सारी चीज़े आप उसमें आपको मिल जाएंगी जो हम actually online class में पूरी तरह connect नहीं हो पाते हैं अपर queries वगेर भी उसमें पूछ सकते हैं तो कोशिश दो मैं पूरी कर रहा हूँ कि आप लोग को का study continue रहे नुकसान ना हो तो आप लोग भी seriously please थोड़ा पढ़ाई कर दिएगा तो चलिए अगले concept पे आते हैं अब मैंने आपको बताया पूरा syllabus आपको मैंने बताया तो उसमें मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि third book हमारी पहले start होगी जिसमें मैंने आपको बताया था unit 4 और unit 5 unit 4 analysis of financial statement and unit 5 cash flow statement तो unit 4 जो है analysis of financial statement तो उसके बारे में मैं आजा आप से पहले उसके बारे में चर्चा हम करेंगे तो analysis of financial statement पहले आप ये समझे financial statement होता क्या है देखो बेटा financial statement किसी भी entity का वो statements होते हैं वो documents होते हैं जो उस entity के results बताए results कैसे पता चलेगा आपको profit and loss account से results पता लगेगा company ने profit कमाया है या company को loss हुआ है और balance sheet से company की financial position के बारे में आपको पता चलेगा company के पास कितना assets है कितनी liabilities है और कितना capital है company के पास बाकि आपको पता ही है assets भी अलग-अलग part में divide होती है कितना company के पास fixed asset है किसी भी entity की अगर मैं बात करूँ तो कितना fixed asset है कितना आपके पास current asset है liability में कितनी fixed liability है current liability है किसी भी entity को financial statement क्या होता है entity का वो documents जो उस entity के result बता है now next point financial statement हर entity का अलग-अलग बनता है sole proprietorship का financial statement 11th class में बनाना सीख लिया है balance sheet, trading account, profit and loss account यह हमने बनाना सीख लिया है अब partnership का जो financial statement बनेगा वो partnership वाले chapter में आपको detail में समझाया जाएगा फिलहाल analysis of financial statement जो हम कर रहे है वो कर रहे है company की तो analysis of financial statement of company हम पहले इस concept को detail में पढ़ेंगे तो financial statement आपको पता लग गया वो document जो result बताएगा अब company के अंदर ऐसे कौन-कौन से document होते हैं जो financial statement पे count होते हैं ठीक है अब देखिए बीटा company की पहली बात तो अपने 11th में basic definition पढ़ी हुई है जो company की section 2 clause 20 में है that company is a company register under company 2013 or in any previous company law यह अपने definition पढ़ी है तो company होती क्या है आपने पढ़ा है basic चीज़े artificial person एक तरीकी की वो होती है law में सिर्फ उसकी existence होती है तो company जो हमने entity बनाई है वो सिर्फ एक registration करा लिया है उसका और member हम लोग उसके separate होते हैं और company एक separate entity मानी जाती है तो company के अंदर जो भी rules follow होते हैं वो पूरे के पूरे rules follow होते हैं company act के अगर मैं अभी मैं पूरे law के detail में आपको नहीं लेकर जा रहा rules और law में बहुत difference होता है वैसे तो तो अभी मैं layman language में मतलब एक normal language में आपको इबाते समझा रहा हूँ तो basically companies के उपर एक law applicable होता है law है company act 2013 यह आपको पता है तो company के अंदर जो भी documents प्रिपेर होंगे या company जो भी decision लेगी जो भी काम करेगी वो company act 2013 के law को follow करके करेगी अब company act के उपर अगर company act company के उपर company act 2013 applicable हो रहा है तो अब company company act 2013 के according अपनी financial statement बनाएगी अब company act 2013 ने company को क्या बोला है वो ध्यान से समझे company act 2013 ने financial statement की definition बताईए ये company को तो अब जैसे for example मैं company मेंने register कराई तो अब मुझे financial statement का जो meaning अपने लिए देखना है वो company act के अंदर ही देखना होगा company act मैं open करूँगा company act की detail में चेक करूँगा उसमें और company act के अंदर ही मैं चेक करूँगा कि क्या definition है मेरे financial statement की और financial statement मेरे लिए क्या माने मतलब मेरे लिए क्या मतलब है financial statement का तो company act ने financial statement define करा है एक section में section है section 2 clause 40 financial statement company ने define किया है financial statement क्या होता है ठीक है तो financial statement में company ने बोला है company act ने बोला है financial statement includes balance sheet, profit and loss account notes to accounts and cash flow statement company act में section 2 clause 40 में define किया है financial statement क्या होती है उन्होंने full detail ने बता ही financial statement क्या होती है उन्होंने बोला financial statement क्या क्या include होता है उन्होंने बोला balance sheet include होती है, profit and loss account include होती है, notes to account और cash flow statement, sir profit and loss account सुना हुआ है हाँ, sir balance sheet सुना हुआ है 11th class में बिल्कुल, sir notes to account नहीं सुना, बताया मुझे, बिल्कुल अभी बताएंगे क्या होता है, cash flow statement में भी sir नहीं पढ़ा आपने, तो बिल्कुल पढ़ाएंगे आपको नज़र आएंगे ना इसमें, तो अब देखिए, पहले, company act के एक और section है, जो है section 129, वो ये कहता है कि आपको balance sheet का मतलब बेशक मालूम हो, profit and loss account का मतलब बेशक मालूम हो, ठीक है, लेकिन हम company act, ये कहता है कि इंडिया में जितनी भी companies है, वो इस section को follow करे, ये section क्या ये कह रहा है, ये कह रहा है, section 129 of companies act 2013, prescribed मतलब बताता है कि balance sheet and profit and loss account बनाए जाएंगे, are prepared, in form prescribed in schedule 3 of company act 2013, अब इस line का मतलब क्या, सरी है तो बड़ी अजीब सी line है, अजीब सी इसलिए क्योंकि इसमें जो language लिख हुई है, वो पूरे law की language लिख हुई है, मैं इसको full detail में explain कर अच्छा सरी है, आप इतनी detail में क्यों बता रहे हो, पीटाई, it's syllabus में है, ये आपके book में है, बिल्कुल book का exact point मैंने है आपर लिखा है, जो आपको book अभी मिलेगी, बिल्कुल book का exact point मैंने लिखा है, इसलिए मैं इसको detail में explain कर रहा हूँ, ये बिल्कुल syllabus में है, अब धि company act follow करेंगी, और balance sheet, profit and loss account जो बनाई जाएंगे, वो हमारे कहे हुए format के अनुसार बनाई जाएंगे, और हमने जो format बताया है, वो एक schedule 3 के नाम से, एक हमने schedule बनाया है, जिसके अंदर profit and loss और balance sheet का format पूरा define किया है, अब company act में क्या होता है, company act के अंदर बहुत सारे format, बहु sheet का ये format होगा, profit and loss का ये format होगा, और भी बहुत सारे documents company के होते हैं, जिसके बारे में आपको ने पढ़ना, उनके भी formats बताया हुए है, तो schedule उन्होंने बनाया हुआ है, इतनी detail में आपको नहीं जाना है, बस ये मानिए कि law के अंदर का ही एक part है, schedule माने एक ऐसी चीज, जि हम इंडिया में किसी भी company की balance sheet या profit and loss account बनाएंगे, तो हमें पहले schedule 3 पढ़ना होगा, और schedule 3 में देखना होगा कि किस format में balance sheet बनी ही और किस format में profit and loss account बना हुआ है, अब profit and loss को explain करने के लिए मैंने here star mark किया है, और ये star mark को मैं explain करता हूँ, यहाँ पर double star जो है, वो notes to account के ल loss in part 2 of schedule 3, अब ये जो profit and loss के हम बात कर रहे है, schedule 3 के अंदर, तो schedule 3 के अंदर profit and loss का जो format दिया हुआ है, वो part 2 में दिया हुआ है, schedule 3 के अंदर बहुत सारे parts है, तो part 2 के अंदर profit and loss का statement दिया हुआ है, अब ध्यान से समझेगा, इन्होंने बोला है, it is described as, described as statement of profit and loss, मतलब, मतल schedule 3 के part 2 के अंदर profit and loss account को बोला जाता है statement of profit and loss, यानि ये नहीं है कि profit हम determine ही नहीं करेंगे, profit determine करेंगे, लेकिन profit determine करने के लिए जो हम statement बनाएंगे, उसको profit and loss account ना बोलकर, उसको हम बोलेंगे statement of profit and loss, you are getting my point, ठीक है, तो schedule 3 के part 2 में profit and loss को define किया गया as statement of profit and loss, ठीक है, अब मैंने आपको बताया था कि schedule, financial statement में चार चीज़े हैं company के अंदर, क्या क्या चीज़े, balance sheet इन्होंने बोला है, कि financial statement के अंदर balance sheet होगी, profit and loss account होगा, notes to account होगा, cash flow statement होगा, balance sheet और profit and loss account, जो है, वो schedule 3 के format के according हमें बनाना है, अब sir, notes to account क्या होता है, notes to account क् ये company के लिए, आप लोगों के लिए एक नई चीज़ है, ये भी वैसे schedule 3 में इसके बारे में बोला हुआ है, लेकिन हमें इतनी detail में नहीं पढ़ना, खाली आपको पता होना चाहिए, notes to account क्या होता है, notes to account के नाम से आपको पता लगा रहा है, notes है, accounts के, तो company में जितने भी financial statement बनाई जाती है, यानि कि balance sheet और profit and loss account बनाई जाते हैं, उसकी details हम notes to account में डालते हैं, balance sheet और profit and loss में, for example, balance sheet में एक बात आ गई, fixed asset, अब उस fixed asset के अंदर क्या क्या detailing है, full detailing, अलग से notes to account बनाई जाएगी और उसमें define कर रही जाएगी, समझे, तो profit and loss जो हम बनाते हैं, उसको ह क्या बनते हैं, statement of profit and loss, तो statement of profit and loss company का जाम बनाते हैं और balance sheet जाम बनाते हैं, उसके सारी details हम कहां define करते हैं, notes to accounts में, तो ये notes to account हमें बनाना mandatory होता है, ये ज़रूरी होता है बनाना और ये कैसे बनाते है, इसको बनाना हम आपको सिखाएंगे detail में, ठीके, इसके बाद cash flow statement, य क्या है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको ये बात बताई थी, cash flow statement, वल्लाब इसके नाम से पता चल रहा है, एक ऐसा statement जिसमें हम cash flow determine करेंगे, cash flow मतलब कितना cash हमारे business में आता है, और कितना cash business से जाता है, कहां से पैसा आ रहा है, और कहां कहां पैसा जा रहा है, ये सारी बाते भी हम cash flow statement में बनाते हैं, समझ में आया, तो अब आपको क्या करना है, जितनी भी चीज़े मैंने board पे लिखी है, इसको एक notebook में copy करिए, pen से copy करिए, यह नहीं की screen shots वगेरा लेकर बैट जाए, आप एक notebook बनाईए, notebook में सारी चीज़े copy करिए, इससे पहले भी book से थोड़ा-thोड़ा connect करकर पढ़िए, ठीक है, तो अब class की मैं पूरी कोशिश करता हूँ, बच्चों के आपके सामने ज़्यादा से ज़्यादा चीज़े मैं लाओं class के जरीए, तो आप एक बार Google Classroom पे भी मेरे को join कर लीजएगा, और ये class जितना बच्चों का आप share क लेते रहिए, घर से भार मन निकलिए, ठीक है, और कोई doubts हो, तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, call भी कर सकते हैं, मैं आपके play आमेशा available हूँ, ठीक है, तो चलिए, मिलते हैं next class में, thank you very much.